क्या फ्रेंड्स आपके भी बाल बहुत ज्यादा झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, आपके बालों में गंजापन आता जा रहा है, आपके बाल जो है रूखे सूखे बेजान से लगते हैं, तो आप ये रेमेडी जरूर से लगाइएगा। बाल सिल्की एंड सॉफ्ट बनेगा आपका और जड़ से ही लंबा होगा। देखिएगा फर्स्ट इंग्रेडिएंट जो मैं यहाँ पर ले रही हूँ वो है कैस्टर ऑयल। देखिएगा कैस्टर ऑयल हमारे बालों में, रूखे सूखे बालों में, बेजान बालों में जान डाल देता है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल से आपके बाल काले घने चमकदार बनते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज्यादा टूट रहे हैं, आपके प्रीमेच्योर ग्रेइंग हेयर होता जा रहा है, कैस्टर ऑयल का आप यूज करना स्टार्ट कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पर लिया है कैस्टर ऑयल। देखिएगा फ्रेंड्स मैंने लिया है यहाँ पे वन टेबल स्पून कैस्टर ऑयल। इस तरीके से ये देखिएगा, इस तरीके से ये आपके बालों में डैंड्रफ की समस्या हो या आपके बालों में टूटना झड़ना आपके बालों का जो है चालू है, आपके बाल रूखे हैं, बेजान हैं, जड़ से निकल रहे हैं, तो कैस्टर ऑयल सब प्रॉब्लम को दूर कर देगा हमेशा के लिए। अब देखिएगा मैं सेकंड जो इसमें ऑयल ऐड करूंगी वो है विटामिन ई का। ये आपको जो है मार्केट में मिल जाएगा। आप विटामिन ई का ग्रीन कैप्सूल भी ले सकती हैं या फिर ये भी आप ले सकती हैं। सिर्फ आपको इसकी जो है हाफ टेबल स्पून हमें इस तरीके से, ये देखिएगा मैं दिखा देती हूँ, इतना आपको ये डालना होगा। ये जो है विटामिन ई का ऑयल के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा, केमिस्ट की शॉप पर मिल जाएगा। ये देखिएगा ये दोनों ऑयल मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। इस तरीके से आपको अच्छे से मिला देना है। अगर आपके पास ये नहीं मिलता है तो आप जो है आप मार्केट से ग्रीन वाला भी ले सकते हैं। और ये जो है ये मैंने केमिस्ट की शॉप से ही लिया था, केमिस्ट की शॉप पे विटामिन ई ऑयल के नाम से, या फिर आप ग्रीन वाला भी यहाँ पर ले सकती हैं। देखिएगा फ्रेंड्स थर्ड इंग्रेडिएंट जो मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ वो वैसलीन है। वैसलीन से हमारे जो रूखे हो रहे हैं बाल, बहुत ज्यादा जो टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, हमारे बालों में चमक नहीं है, उसके लिए मैं ऐड कर रही हूँ। इससे आपके बालों में जो चमक आएगी, जो शाइन आएगी, वो देखने लायक होगी। आपके बाल एकदम शाइनी हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं आपके आपके बाल शाइनी भी हो जाए तो आप इस तरीके से जो है वैसलीन का यूज करें। अगर आप वैसलीन यूज नहीं करना चाहती तो आप इसकी जगह पर नारियल का तेल यानी कि कोकोनट ऑयल ले सकती हैं। अब देखिएगा दोनों इन तीनों चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना। अगर आप ये नहीं लेना चाहती हैं तो आप यहाँ पर नारियल का तेल ले सकती हैं। इस तरीके से आप जो है इन तीनों चीजों को इस तरीके से अच्छे से मिक्स करें ताकि ये जो है ये इस तरीके का पेस्ट बनकर हमारा रेडी हो जाए। और ये आपको जो है रात में लगाना है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आपको इसे रात में लगाना है। रात में लगाने के बाद जो है इसे बालों ऊपर से लेकर नीचे तक लगाना है और जड़ों में इसे लगे छोड़ देना है। ये देखिएगा ये कुछ इस तरीके का बनकर रेडी हो चुका है। अब इसे आपको नेक्स्ट डे ही हेयर को वॉश करना है। आपको एक सप्ताह में इसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट बहुत शाइनी आपके बाल हो जाएंगे, काले भी होंगे, घने बनेंगे और आपके बालों का टूटना झड़ना इसी से ही बंद हो जाएगा। इसे अगर आपने वीक में दो बार भी लगा लिया तो आपको असर दिखाई देगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर जरूर से कर दें। Thank you so much for.